ओ माई गॉड बजार तो बड़ा रिस्की है हलो अगर मेरे पास दोस्तो आज 10 लाख रुपे है 10 साल बाद उसकी कितनी किम्मत होगी दोस्तो पास्ट में मैंने जो निवेश किया है उसको मैंने क्या प्रॉपर वे में ऑप्टिमाईस किया दोस्तो आज जो मेरे पास पैसे है उसको मैं कौन सी असेट में रखू तो मुझे रिस्क कम हो मुझे एप्रिशेशन भी अच्छा हो दोस्तो इतनी सारी असेट से दोस्तो स्टॉक मार्केट तो आमने सुना एक बड़ा रिस्की है लोग डेरिवेटिव में दस लाग का दस जार भी कर देते ऐसा हो गया मेरे साथ तो पिछले इतने समय से मैं कमा रहा हूँ पर मेरी एसेट इतनी है और लायाबलिटी में इतनी करके बेटा हूँ मैं इसमें से कैसे निकल के दोस्तो एसेट को और बड़ाओ दोस्तो ऐसे कई प्रशन अगर मेरे दिमाग में है तो आने वाला सेशन 5 Step Toward Wealth दोस्तो इन प्रशनों का हल आपको दे सकता है दोस्तो क्या आप जानते हैं कि कई लोगों के पास पैसे आते हैं पर वो पैसे को manage proper नहीं करने के कारण वो पैसे dissolve हो जाते कुछ समय के बाद वो रहते नहीं है वो पैसे को proper invest नहीं करने के बाद उनको proper फाइदा भी नहीं होता दोस्तो अब इन चीजों की मैं बात करूं तो किसको करूं दोस्तो क्या मैं हर एक वेक्ति पे भरोसा भी finance की दुनिया में रख सकता हूं दोस्तो दोस्तो पैसे की किमत समय समय पे बदलती रहती है inflation कुछ हच पे हमारे पैसे को खाता रहता है लेकिन अगर मेरा planning proper हो और मैं खुद अगर मेरे लिए proper plan कर सकू तो दोस्तो मैं अपनी assets को बढ़िया बढ़ा सकता हूं जैसा दोस्तो मुझे टाइम पे घाड़ी चलाना नहीं आता था क्योंकि उसका कोई subject नहीं था college में मैं नहीं पढ़ा था पर मैं सीखा मुझे घाड़ी आ गई दोस्तो ऐसे ही कई skills है जो हम सीख सकते है finance भी एक ऐसी skills है जो दोस्तो हम इनसे सीख सकते है तो हम खुद के लिए अपनी assets को optimize कर सकते दोस्तो पिछला समय जो गया वो गया पर आने वाले समय में जो मैं कमाने वाला हूं मेरी उन assets को मैं proper way में manage कर सकता हूं दोस्तो अगर आप भी finance सिखना चाते है stock market में manage सिखना चाते है तो ready हो जाए दोस्तो 5 step toward wealth की meeting आपके share में वापस आ रही है दोस्तो 5 step toward wealth 43 cities में 10 साल से ज्यादा समय से दोस्तों investors को stock market investment कैसे किया जाए ease से किया जाए risk free रह के किया जाए ये दोस्तों सिखाती है इन 5 step toward wealth में दोस्तों आप सिखोगे personal finance कैसे करे industries को कैसे जाने जो पैसे को अच्छा बढ़ा के देने वाली है ऐसी company हम कैसे ले जो में sustain समय तक की earning दे सकती है मैं कैसे मौकों को पहचानू मैं कैसे danger को पहचानू मैं कहां पे profit book करू कहां पे मैं buy करू दोस्तों मैं मेरे portfolio को कैसे ऐसा बनाऊ कि मुझे रोज share बजार देखने की कोई जरूर ना पड़े अगर ये जानना चाहते हैं दोस्तों तो ये 3 घंटे का session आने वाले 30 साल के portfolio को दोस्तों change करने की ताकत रखता है और यहां दोस्तों ये session बिलकुल free है साल में एक बार ये session हम करते हैं अलगलग share में आज ही दोस्तों register करवाईए